Hello Friends, तो आज हम बनाएँगे बहुत ही हेल्दी और टेस्टी नाश्ता, जिसे हम ब्रेड से बनाकर तैयार करेंगे। और ये नाश्ता एक चम्मच तेल में बनकर तैयार हो जाता है। आप इसे बच्चों को टिफ़िन में दे सकते हैं, सुबह के नाश्ते में खा सकते हैं और ये नाश्ता बहुत ही कम समय में झटपट बन के तैयार हो जाता है। तो देर किस बात की, चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। video पसंद आए तो प्लीज़ video को लाइक, शेयर और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो इस recipe को बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पर हम दो मीडियम साइज़ के कच्चा आलू ले लिए हैं। इस आलू के छिलका निकाल कर और आलू को मोटे में यानी कि रफली कट कर लिए हैं। इसको अच्छे से हम धुल लिए हैं दो से तीन पानी से और अब इस आलू को हम एक बड़े से जार में डाल लिए हैं। साथ में हम यहाँ पर ले लिए हैं तीन व्हाइट वाली ब्रेड के स्लाइसेस। आप चाहे तो व्हाइट वाली ब्रेड के जगह पर ब्राउन ब्रेड भी ले सकते हैं और ज़रूरी नहीं है कि फ्रेश ब्रेड हो, यानी कि एक दिन पहले का भी ब्रेड आपके फ्रिज में रखा हुआ है ना तो उसका भी आप यूज कर सकते हैं इस नाश्ते के लिए। और अब इस ब्रेड को हम इस तरह से छोटे-छोटे टुकड़े में तोड़ लेंगे। और ये देखिए तीनों ब्रेड को छोटे-छोटे टुकड़े में तोड़कर मिक्सर जार में डाल दिए हैं आलू के साथ। और इसी के साथ यहाँ पर हम ले लिए हैं आधा कप सूजी। आप इसे ग्राम में वजन करेंगे ना तो 100 ग्राम जितना होगा। तो यहाँ पर आप मोटे वाले या बारीक वाले जो भी आपके पास सूजी है आप ले सकते हैं। साथ में ही हम इसमें डाल लिए हैं दो चम्मच दही। दही अगर आप खाना पसंद नहीं करते हैं या दही आपके घर में नहीं है तो इसके जगह पर एक चम्मच नींबू के जूस डाल लीजिएगा। और इसी के साथ इसमें हम आधा कप पानी डाल लिए हैं। तो पानी यहाँ पर आप ज़्यादा नहीं डालिएगा, आधा कप ही डालिएगा, नहीं तो आपका जो पेस्ट बनेगा ना वो ज़्यादा ही गीला हो जाएगा। और जार के ढक्कन बंद करके इसको अच्छे से पीस लेंगे। तो ये देखिए इसको पीस कर ले आए हैं, आप देख सकते हैं बिल्कुल स्मूथ सा पेस्ट बन के तैयार हो गया है। तो इस पेस्ट को हम एक बड़े से बाउल में अब निकाल लेंगे। तो ये देखिए जितना हम पेस्ट बनाए थे ना उसको हम एक बड़े से बाउल में ट्रांसफ़र कर लिए हैं और आपको मैं उठाकर इस पेस्ट को दिखाती हूँ। तो ये देखिए पेस्ट हमारा बहुत ही स्मूथ बनकर तैयार हुआ है, यानी कि बिल्कुल चिकना पेस्ट बना है। और पेस्ट के कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं, नहीं ज़्यादा पतला है नहीं ज़्यादा गाढ़ा है। तो इसी तरह के पेस्ट हमें चाहिए। और अब हम इसमें डाल लेंगे दो चम्मच बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च, साथ में ही दो चम्मच कद्दूकस किया हुआ गाजर डाल लिए हैं और इसी के साथ एक मीडियम साइज के बारीक कटा हुआ प्याज डाल लिए हैं। और अब हम इसमें ऐड कर देंगे दो बारीक कटा हुआ हरा मिर्च। तो हरा मिर्च यहाँ पर आप अपने तीखा के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। साथ में ही एक इंच इसमें कद्दूकस किया हुआ अदरक डाल दिए हैं। अदरक से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, अदरक है तो ज़रूर डालिएगा।
और बारीक कटा हुआ ढेर सारा धनिया पत्ता डाल देंगे। इससे नाश्ते के बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और नाश्ता देखने में भी अच्छा लगता है। दो चुटकी इसमें हम हल्दी पाउडर डाल दिए हैं। कलर के लिए ज़्यादा नहीं डालिएगा, नहीं तो नाश्ता ज़्यादा ही पीला हो जाएगा। एक चौथाई छोटा चम्मच गरम मसाला डाल दिए हैं और एक चौथाई छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर डाल दिए हैं, यानी कि ब्लैक पेपर। एक चौथाई छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डाल दिए हैं। लाल मिर्च आप अपने तीखा के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। आधा छोटा चम्मच इसमें हम जीरा और धनिया पाउडर मिक्स किया हुआ डाल दिए हैं, यानी कि दोनों एक साथ में ही मिक्स था। और स्वाद के अनुसार इसमें हम नमक डाल दिए हैं, तो नमक आप अपने टेस्ट के अनुसार ही डालिएगा। और अब हम इन सभी चीज़ों को इस तरह से अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि सभी चीज़ एक दूसरे के साथ अच्छे से मिक्स हो जाएगा। और हाँ, यहाँ पर सब्ज़ी आप अपने पसंद के अनुसार डालिएगा, यानी कि जो सब्ज़ी आपको पसंद है या जो सब्ज़ी आपको घर में अवेलेबल है वो सब्ज़ी आप इसमें डाल सकते हैं। और इसमें से कोई सब्ज़ी पसंद नहीं है तो उसे आप हटा भी सकते हैं। और ये देखिए सभी चीज़ को अच्छे से मिक्स कर लिए हैं। तो अब हम इसी स्टेज पर इसमें लगाएंगे तड़का। आप चाहे तो इसे बिना तड़का लगाए हुए भी बना सकते हैं, लेकिन तड़का लगाने से ना इसका जो टेस्ट है और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो यहाँ पर एक चम्मच तेल गरम कर लिए हैं और एक चौथाई छोटा चम्मच इसमें हम साबुत जीरा डाल दिए हैं, एक चौथाई चम्मच काला वाला सरसों डाल दिए हैं और साथ में ही आधा छोटा चम्मच उजला वाला तिल डाल दिए हैं, आधा छोटा चम्मच उड़द के दाल डाल दिए हैं और साथ में चार से पाँच करी पत्ता डालकर इस तरह से इसमें हम तड़का लगा देंगे। तो फ्रेंड्स, इस तरह से तड़का लगाने से ना इसका जो टेस्ट है नाश्ते के सौ गुना ज़्यादा बढ़ जाता है। एक बार आप इस तरह से बनाकर देखिएगा, बहुत ही टेस्टी बनता है। और आप इसे एक बार बना लिए ना तो बार बार बनाने पर मजबूर हो जाएंगे, बहुत ही टेस्टी ये नाश्ता बनता है। तो ये देखिए इसको हम अच्छे से मिक्स कर लिए हैं। तो यहाँ पर आज हम इनो या मीठा सोडा का यूज नहीं कर रहे हैं, बिना इनो या मीठा सोडा के इस नाश्ते को बनाकर तैयार कर रहे हैं। और इस घोल के कंसिस्टेंसी आपको मैं दिखा रही हूँ उठाकर, आप देख सकते हैं बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी है। इसी तरह के घोल हमें चाहिए इस recipe के लिए। तो घोल हमारा बनकर तैयार हो गया है। तो चलिए इसको लेकर हम चलते हैं गैस के तरफ। तो यहाँ गैस पर हम एक छोटा सा पैन रख लिए हैं। आप चाहे तो बड़ा वाला पैन भी ले सकते हैं, बड़े वाला पैन में भी इसे बना सकते हैं। और अब इस पैन में हम इस तरह से अच्छे से तेल लगा लेंगे। पैन में अच्छे से तेल लगाने से क्या होगा ना, पैन बिल्कुल चिकना हो जाएगा। तो जब इसमें हम नाश्ता बनाएंगे ना तो नाश्ता इसमें चिपकेगा नहीं। गैस के फ्लेम मीडियम रखेंगे और पैन को गर्म होते ही जो हम घोल बनाए हैं ना उसमें से एक करछी घोल लेंगे और इस पैन में डाल लेंगे। घोल को सिर्फ डालकर छोड़ देना है, उसे फैलाने की ज़रूरत नहीं है, ये अपने आप अपना शेप ले लेता है। और अब इसको हम ढक कर लो फ्लेम पर एक से डेढ़ मिनट के लिए पकने देंगे। डेढ़ मिनट के बाद इसका ढक्कन हटा लेंगे और आप देख सकते हैं ऊपर से बिल्कुल ड्राई हो गया है। तो अब इसके ऊपर थोड़ा सा हम तेल लगा देंगे।
और तेल लगाने के बाद इसको हम पलट लेंगे और आप देख सकते हैं इस साइड बहुत ही प्यारा सा इसमें गोल्डन कलर आ गया है। तो इसी तरह से इसको हम दूसरे साइड भी पकने देंगे बिना ढके हुए मीडियम फ्लेम पर थोड़ी देर। थोड़ी देर के बाद इसको हम पलट लेंगे और आप देख सकते हैं दोनों साइड बहुत ही प्यारा सा गोल्डन कलर आ गया है, यानी कि अच्छे से पक गया है। तो इसको हम निकाल कर एक प्लेट में रख लेंगे और इसी तरह से बाकी नाश्ता को बना लेंगे। तो यह है ना बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार नाश्ता। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा recipe पसंद आए तो प्लीज़ video को लाइक, शेयर और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। जय हिंद।